जिन्होंने अपना एग्जाम अप्रैल 2023 में दिया है उनके रिजल्ट की फाइनल डेट, और जो अब अपना एग्जाम अक्टूबर 2023 में देने जा रहे हैं उनके एग्जाम्स की फाइनल डेट, प्रैक्टिकल, असाइनमेंट, इन सब के बारे में आज के इस वीडियो के अंदर इस नोटिफिकेशन में बताया गया है, जो कि आज मैं आप सभी को बताने वाला हूं। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना ताकि कोई भी टॉपिक आपसे मिस ना हो जाए। मैं मनीष वर्मा, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। जो अपने रिजल्ट का वेट कर रहे हैं उनको आगे कॉलेज में एडमिशन लेना है। कॉलेज के एडमिशन की लास्ट डेट कईयों की 9 जून है, कईयों की 12 जून है, और इसी बीच में अगर रिजल्ट थोड़ा लेट आता है तो आपके कॉलेज का एडमिशन ना छूट जाए, इसी का डर सता रहा है। बट मैंने आपको बताया था कि कॉपी चेकिंग द प्रोसीजर इसको तेज कर दिया गया है जैसे सीबीएसई बोर्ड का रिजल्ट आया था। तो आपको पहले मैं ये बता दूं कि जो कॉपी चेकिंग का प्रोसीजर है ये कहां तक पहुंचा है, ताकि आपको ये पता चल पाए कि आपका रिजल्ट कब तक आ जाएगा। क्लास ट्वेल्थ और टेंथ के मोस्टली जो आंसर शीट है वो चेक हो गए हैं। बस क्लास टेंथ के अंदर मैथमेटिक्स, सोशल साइंस और क्लास ट्वेल्थ में पीसीएम, अकाउंट्स, हिस्ट्री और इकोनॉमिक्स, इन सब्जेक्ट्स को छोड़कर बाकी जितने भी आपके सब्जेक्ट्स हैं उन सभी के आंसर शीट को चेक कर लिया गया है और अब फाइनली इनकी चेकिंग चल रही है। आंसर शीट चेकिंग और आपके रिजल्ट को लेकर एनएस बोर्ड की जो हाल ही में मीटिंग की गई, जिसके अंदर स्टेट कोऑर्डिनेटर्स और जितने भी रिजल्ट सेंटर के डायरेक्टर्स हैं उन सबको इसके अंदर बुलाया गया, बाकी ऑनलाइन तरीके से उनको ज्वाइन किया गया और यही बात की गई कि जो अभी आंसर शीट चेक नहीं हुए, जो पेंडिंग में भी चल रहे हैं, वो कब तक हो जाएगा चेक और फाइनली आपका रिजल्ट भी जल्द से जल्द डिक्लेयर कर दिया जाएगा। बाकी एनएस बोर्ड के द्वारा एक नोटिफिकेशन डिक्लेयर करके आपको बता दिया गया है। मैंने आप सभी को पहले ही बताया था कि आप सभी का जो रिजल्ट है वो 20 जून तक आएगा और एनएस बोर्ड के नोटिफिकेशन में भी 20 जून बता दिया गया है। जिन्होंने अपना एग्जाम अप्रैल मई 2023 में दिया है उनको अपना एग्जामिनेशन फीस अगर कोई बच्चा रह जाता है तो अक्टूबर एग्जामिनेशन दे सकता है वो, उसकी लास्ट डेट भी 20 जून ही रखी गई है। That means 20 जून तक आपका रिजल्ट आने वाला है। लेकिन जिस स्पीड में इस टाइम आंसर शीट चेक किया जा रहा है, इस हिसाब से आपका जो रिजल्ट है वो बहुत जल्द डिक्लेयर किया जा सकता है और जून के सेकंड वीक में कभी भी आपका रिजल्ट आ जाएगा। ऐसा इसलिए क्योंकि भारत में जितने भी एजुकेशनल बोर्ड हैं उन सभी बोर्ड्स में, चाहे सीबीएसई हो गया, इन सब का रिजल्ट आ चुका है, बट एनएस बोर्ड का रिजल्ट अभी तक नहीं आया है। इसी को देखते हुए इस मीटिंग के अंदर इस मुद्दे को उठाया गया कि एनएस बोर्ड के भी जल्द से जल्द रिजल्ट डिक्लेयर करना होगा ताकि कॉलेज में एडमिशन ले सके बच्चे। और एक चीज आपको ध्यान रखना है कि आप सभी के TMA और प्रैक्टिकल इन दोनों के मार्क्स को जब हम प्लस कर देते हैं तो थ्योरी के मार्क्स आपके ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाती है, जो कि पास परसेंटेज को बढ़ा देती है। अगर आप देखोगे तो इस बच्चे के इस सब्जेक्ट के अंदर 29 मार्क्स आए थ्योरी में, प्रैक्टिकल में 14 आया है, TMA में 13 आया है और मिला के हो जाते हैं 56 मार्क्स। That means बच्चा हो जाता है पास। इसके अंदर 20 आया है, इसमें 7 आया है प्रैक्टिकल में और इसमें आया 14, बच्चा हो जाता है पास 41 मिलाकर। That means TMA और प्रैक्टिकल के मार्क्स जिन बच्चों को नहीं मिला है उन सभी स्टूडेंट्स के मार्क्स भी अपडेट किए जा रहे हैं, इसलिए प्रोसीजर में थोड़ा टाइम लग रहा है। लेकिन TMA और प्रैक्टिकल यही दो बेसिस है जिसके आधार पे आप सभी को कुछ मार्क्स एक्स्ट्रा देकर थ्योरी में पास किया जा सकता है। अगर जो स्टूडेंट्स कुछ मार्क्स से रह भी रहे हैं, क्योंकि एनएस बोर्ड के अंदर बच्चा रेगुलर स्कूल तो जाता ही नहीं है, तो एनएस बोर्ड के पास सिर्फ एक ही फॉर्मूला है, TMA और प्रैक्टिकल अगर आपने दिया हुआ है तो आप हो सकते हो थ्योरी एग्जामिनेशन में पास, बिल्कुल भी ना हो निराश। मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं आपने ये दोनों सबमिट करवाया हुआ है ना, तो टेंशन बिल्कुल भी ना ले। और अब आपका रिजल्ट बहुत जल्द आने वाला है, जून के सेकंड वीक यानी कि 14 से 15 जून के बीच में आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा।
20 जून इसकी मैक्सिमम डेट ली गई है और एनएस बोर्ड के द्वारा पूरी उम्मीद दे दी गई है कि 20 जून से पहले ही आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो अब आपको इसके टेंशन नहीं लेना, आप आगे जो भी करना चाहते हो आप उसकी प्रिपरेशन कीजिए और आप अपना गोल अभी से सेट कीजिए। अब हम बात करते हैं जो अपना एग्जाम अक्टूबर 2023 में देने जा रहे हैं। जितने भी स्टूडेंट्स एनएस बोर्ड में एडमिशन लेते हैं उनके रिजल्ट के अंदर पहले थ्योरी, फिर प्रैक्टिकल, देन TMA, इन तीनों का मार्क्स ऐड किया जाता है। तो सबसे पहले आप सभी को TMA सबमिट करवाना होता है, देन आप सभी को प्रैक्टिकल देना होता है, देन आप सभी को थ्योरी एग्जामिनेशन देना होता है। तो जो TMA की डेट है वो आ चुकी है और TMA सबमिट होने स्टार्ट हो चुके हैं। एनएस बोर्ड के द्वारा इस नोटिफिकेशन में साफ बताया गया आप सभी का जो TMA अपलोडिंग है वो ओपन हो चुका है और फाइनली आप एनएस बोर्ड की वेबसाइट पे अपना डैशबोर्ड ओपन करके आप अपना TMA सबमिट कर सकते हो। इसकी लास्ट डेट 31 जुलाई है और एनएस बोर्ड के द्वारा आप सभी के फोन पे ये मैसेज भी सेंड किया जा चुका है। तो आप सभी को अब अपना TMA अपलोड करना है। कैसे करना है? सिंपल आप सभी को अपनी आईडी लॉगिन करनी है, आपको अपना एनरोलमेंट नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालना है जो कि आई कार्ड पे दिया हुआ होता है, और सिंपल आप सभी को डाउनलोड TMA वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और क्वेश्चन पहले डाउनलोड करना है और उसी क्वेश्चन का आंसर लिखना है और आंसर आपको ए फोर साइज पेज पे लिखना है और देन उसको स्कैन करके पीडीएफ बनाना है और सिंपल अपलोड TMA पे आकर जो जो आपके पास सब्जेक्ट है वो इसमें दिख जाएगा। सिंपल इस पे क्लिक करके उसको अपलोड कर देना है। एनएस बोर्ड के द्वारा सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन आपका प्रोवाइड किया जाता है, बट पूरी एनएस बोर्ड की जो एक्सपर्ट टीम है उनके द्वारा सोल्व TMA की पीडीएफ दे दी गई है। तो अगर आप खुद से सॉल्व नहीं कर पा रहे हो, अगर आपको ये चाहिए कि मेरे को सोल्व पीडीएफ मिल जाए और उसमें से देख देख के मैं लिख लूँ, तो आप सोल्व पीडीएफ ले सकते हो। अक्टूबर 2023 TMA का सॉल्यूशन दिया गया है, लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। और अगर आप ये चाहते हो कि मुझे लिखना ना पड़े, मुझे लिखा लिखाया मिल जाए और सिंपल आप उसको अपलोड कर दो, तो आप हैंड रिटन TMA की पीडीएफ ले सकते हो, यहाँ पे दिया हुआ है। और अगर आप चाहते हो TMA सर्विस में ज्वाइन होना कि आपका TMA हम खुद ही अपलोड कर दे, तो सिंपल आपको TMA सर्विस में ज्वाइन हो जाना है। आपको लेट बिल्कुल नहीं करना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, TMA को डाउनलोड कीजिए और जल्दी से इसको अपलोड कीजिए। और अगर आपने अभी तक अपने एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं की है तो ऑनलाइन क्लासेस में ज्वाइन हो जाइए। बूस्टर में या प्रीमियम में बैच लॉन्च हो चुका है और आपकी क्लासेस स्टार्ट होने जा रही है। आप कहीं पीछे नहीं रह जाओ, आपको पास करवाना मेरी जिम्मेदारी है। जो भी एनएस बोर्ड के अंदर एडमिशन लेता है हर साल उसको हम लाखों की संख्या में बच्चों को पास करवाते हैं और इस बार आपकी बारी है। टीम अपलोड होनी स्टार्ट हो गए हैं, लेकिन आप सभी को पहले अपना एग्जामिनेशन फीस पे कर लेना है। एग्जामिनेशन फीस पे करने की लास्ट डेट जो है वो 20 जून है, अक्टूबर नवंबर 2023 में जो अपना एग्जाम देने जा रहे हैं, इसलिए आप सभी के लिए बहुत जरूरी हो जाता है ये। जिनका ये डाउट है कि एनएस बोर्ड के द्वारा क्या सिलेबस चेंज कर दिया गया है, तो आपको मैं ये बता दूं, एनएस बोर्ड का जो सिलेबस है वो कुछ सब्जेक्ट्स के अंदर चेंज किए गए हैं। जैसे Class 12th के अंदर हिंदी, ज्योग्राफी और पेंटिंग, इन तीनों का सिलेबस चेंज कर दिया गया है। बट ये किनको पढ़ना है नए वाला सिलेबस, आपको मैं ये बता दूं, ऐसे स्टूडेंट जो अपना एग्जाम अप्रैल 2024 में देने वाले हैं, उन्हीं स्टूडेंट्स को ये नया वाला सिलेबस पढ़ना है। बाकी जो अपना एग्जाम अक्टूबर 2023 में देंगे या ऑन डिमांड में देने जा रहे हैं, उन सभी को ओल्ड सिलेबस ही पढ़ना है, कोई नया सिलेबस नहीं पढ़ना, क्योंकि जो नया सिलेबस है ये 2024 के सेशन से इंप्लीमेंट हुआ है। तो आप सभी को ये ध्यान रखना है। और ये चीज एनएस बोर्ड के द्वारा भी कंफर्म की गई थी, देन एनएस बोर्ड के द्वारा रिप्लाई भी आया कि यस, आप सभी को ओल्ड सिलेबस ही फॉलो करना है। आप मेल भी यहाँ पे देख सकते हो। तो इस तरीके से सिलेबस की बात यहाँ पे क्लियर होगी।
सिलेबस आपको कैसे मिलेगा, सिलेबस के लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको सिंपल उन वीडियोस को देख लेना है जिसमें मैंने पूरा सिलेबस समझाया हुआ है। बाकी एनएस बोर्ड की जो बुक्स की पीडीएफ है ये एनएस बोर्ड की वेबसाइट में मिल जाएगी। अपने एरिया के पोस्ट ऑफिस में पता कीजिए, बुक्स की हार्ड कॉपी भी आ गई है, आपको बुक्स हार्ड कॉपी ले लेना है और पढ़ाई अभी से स्टार्ट करना है। TMA सबमिट कर देने के बाद आपका जो प्रैक्टिकल है ये 15 सितंबर से स्टार्ट हो जाएगा और आपका जो थ्योरी एग्जामिनेशन है इसकी जो एक्सपेक्टेड डेट है ये भी एनएस बोर्ड के द्वारा बता दी गई है। अक्टूबर नवंबर 2023 एग्जामिनेशन जो है वो फाइनली 9 अक्टूबर से स्टार्ट होने जा रहा है। तो अब आपके पास सिर्फ 3 महीना है बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करने के लिए, क्योंकि बीच में आपको असाइनमेंट भी सबमिट करवाना है, प्रैक्टिकल भी देना है, आपको प्रैक्टिकल एग्जाम देने भी जाना है, then आपको थ्योरी एग्जाम्स भी देना है। तो इसीलिए आपको अपनी प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट करना होगा ताकि 9 अक्टूबर से जो एग्जाम्स होने जा रहे हैं उसकी प्रिपरेशन आप करके बिल्कुल रेडी रखो, ताकि एक भी स्टूडेंट सैनिक बोर्ड के अंदर फेल ना हो। हम क्या कर रहे हैं, पिछले 10 सालों से सभी स्टूडेंट्स को गाइडेंस दे रहे हैं। इस तरीके से बच्चा ऑनलाइन तरीके से हमसे जुड़ता है। अगर आपको यहाँ पे सारी बातें मेरी समझ में आ रही है तो सेम इसी तरीके से मैं ऑनलाइन क्लासेस के अंदर स्टूडेंट्स को गाइडेंस देता हूँ। आपके सभी सिलेबस को टाइम पे कवर करवा के आपको वो सारे क्वेश्चन बता देता हूँ जो आपको एग्जाम्स में आने वाला है, और इस तरीके से बच्चा कनेक्ट होता है और ऑनलाइन तरीके से आप अपनी पढ़ाई कर सकते हो, चाहे भारत के किसी भी कोने में रहते हो आप। तो प्लीज क्लासेस में ज्वाइन हो जाना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। बूस्टर में मिलेगा आपको रिकॉर्डेड क्लासेस और प्रीमियम में मिलेगा आप सभी को live classes. That's up to you, जो आपको अच्छा लगे आप ज्वाइन कर सकते हो। TMA, practical, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इन सब की लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है। जो बच्चे इस वीडियो को देखते हैं और सब्सक्राइब नहीं करते हैं, बड़ा दुख होता है। आप सभी के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है इन्फॉर्मेशन निकालकर आप सभी तक प्रोवाइड करवाने के लिए। पूरे यूट्यूब के ऊपर सिर्फ यही एक ऑथेंटिक चैनल है जहाँ पे आपको ऐसे इन्फॉर्मेशन मिलती है, वो भी time to time. Please channel को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए, ताकि जो भी वीडियोस अपलोड हो आपके पास सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन आ जाए। अप्रैल के बाद अब अक्टूबर स्टूडेंट्स की बारी है, अब आपको पास करवाने की मेरी जिम्मेदारी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, शॉर्ट नोट्स, इन सब की लिंक नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, उनको डाउनलोड करके अब पढ़ना आपकी जिम्मेदारी है। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर, अपना प्यार बनाए रखना। जय हिंद, जय भारत।